Faculty of commerce, degree college Jagannathpur. आज हम लोग Economics में मेजरमेंट ऑफ National Income के बारे में पढ़ने वाले हैं। National Income को कैसे मेजर किया जाता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो हम लोग जो जनरली पढ़ते हैं कि National Income को तीन तरीके से, तीन मेथड से कैलकुलेट किया जा सकता है। एक है value added method, income method and expenditure method. कैसे कैलकुलेट करते हैं हर एक मेथड में, आइए हम लोग एक एक करके नीचे डिस्कस डिटेल में देखते हैं कि कैसे इसको कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो आइए देखिए, यहाँ पे क्या method of calculating National Income में आपका एक हो गया वैल्यू एडेड मेथड, दूसरा इनकम मेथड और तीसरा फाइनल एक्सपेंडिचर मेथड, या इसको एक्सपेंडिचर मेथड बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें जब हम, अ, ये जो तीनों डिफरेंट स्टेजेस है जिसमें हम अपने National Income को कैलकुलेट करते हैं, तो उसमें कुछ ज़रूरी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। जैसे कि सबसे पहले जो भी इकोनॉमी में प्रोडक्शन यूनिट होंगे उनको तीन सेक्टर में बांटा जाएगा, एक primary sector, secondary sector and tertiary sector. अब ये क्या सेक्टर है इसको बताने की जरूरत नहीं, आप लोग इसको जानते होंगे, ठीक है। तीन सेक्टर में क्या, primary sector, secondary sector and tertiary sector. अब इस बेसिस, इस क्लासिफिकेशन के बेसिस पे हम कैसे National Income को कैलकुलेट करते हैं, कैसे मेजर करते हैं, तो वो तीन तरीके हैं, वैल्यू एडेड मेथड, इनकम और एक्सपेंडिचर मेथड, ठीक है। तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैल्यू एडेड मेथड क्या है। तो देखिए, वैल्यू एडेड मेथड को हम नेट आउटपुट मेथड भी बोलते हैं, प्रोडक्ट मेथड भी बोलते हैं। इसमें जो भी गुड्स के इकोनॉमी में टोटल प्रोडक्शन हो रहा है, टोटल जो वैल्यू एडेड है वो क्या होता है, उस कंट्री के जो भी प्रोडक्शन यूनिट में जो भी वैल्यू एडेड है, जो भी नेट आउटपुट आया है, उसको क्या इकोनॉमी में उसके प्रोडक्शन में उसका क्या कंट्रीब्यूशन है, ये क्या कहलाता है, वो निकल जाता है मेरा gross domestic product at market price. हम कह सकते हैं कि value added method measures value added by each industry in economy. मतलब कि इकोनॉमी में प्रत्येक इंडस्ट्री के द्वारा जो भी वैल्यू एडेड मेजर किया जाता है वही वैल्यू एडेड मेथड है।
जब हम National Income को कैलकुलेट करते हैं इस मेथड से, तो सबसे पहले जो होता है कैलकुलेट क्या किया जाता है, gross value added at market price. उसके बाद कैलकुलेट करते हैं net value added at market price, और उसके बाद एडेड करते हैं कैलकुलेट करते हैं net value added at factor cost. तो क्या स्टेप फॉलो किए जाते हैं, आइए देखते हैं। देखिए ये जो कैलकुलेशन करने के ये तरीके हैं ये नीचे दिया गया है। यहाँ पे मान के चलिए, यहाँ पहले तो क्या क्या है इसके बारे में देखते हैं, उसके बाद स्टेप में आते हैं। क्या क्या है पहले मैंने भी चर्चा किया है G V at M P, N B at M P और N B at F C, क्या है ये, इसके बारे में भी हम देख लेते हैं, उसके बाद नीचे आते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है refers to value of output at market price minus intermediate consumption. The value of output can be calculated by multiply, multiply quantity of output produced by production unit. देखिए वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या होता है, क्या ग्रॉस वैल्यू एडेड जो मार्केट प्राइस हम निकालते हैं वो होता है जो वैल्यू ऑफ आउटपुट आया उसमें से हम लेस क्या कर देते हैं, इंटरमीडिएट कंजप्शन। अब कहेंगे कि इंटरमीडिएट कंजप्शन क्या है, तो इंटरमीडिएट कंजप्शन वो होता है जो फाइनल कंजप्शन के लिए अवेलेबल नहीं होता है, वो क्या फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस में जाता है, तो वो होता है इंटरमीडिएट कंजप्शन। ठीक है, इंटरमीडिएट गुड उसको गुड्स जो होता है जो, तो हम लोग क्या करते हैं ग्रॉस जो भी जब भी National Income निकालेंगे तो कोई भी चीज़ का हम फाइनल प्रोडक्ट देखते हैं हम लोग फर्दर, क्योंकि उससे क्या डबल काउंटिंग का प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि वो यहाँ भी एक बार अभी इसका काउंटिंग हो गया, फिर फाइनल गुड्स बनेगा तो काउंटिंग होगा, तो इसलिए हम क्या लेते हैं इसमें फाइनल गुड्स को लेते हैं यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे इंटरमीडिएट कंजम्पशन को लेस कर दिया जाता है, मतलब जो फर्दर प्रोडक्शन के लिए गुड्स हो उसको लेस कर दिया जाता है यहाँ पे। अब वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालते कैसे हैं, तो जो भी क्वांटिटी प्रोड्यूस होंगे इकोनॉमी में और उससे उसकी जो पर यूनिट प्राइस होगी उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो मेरा वैल्यू ऑफ आउटपुट निकल जाएगा। यहाँ पे आपको एग्जांपल में देखिए समझाया हुआ है कि टोटल मान के चले एक ईयर में टेन थाउजेंड यूनिट्स यदि किसी चीज़ का प्रोडक्शन होता है, यदि टेन रुपीज पर यूनिट उसकी प्राइस है तो टोटल वैल्यू ऑफ आउटपुट के कितने हो जाएंगे, total one lakh rupees value of output हो जाएंगे। वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालने का क्या फॉर्मूला है, तो total sales plus closing stock minus opening stock. ठीक है, हम लोग closing stock minus opening stock, stock को नेट चेंज इन स्टॉक भी कहते हैं, इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं total sales plus net change plus और minus net change in stock यहाँ पे लिखा जा सकता है इसको।
ये टोटल करने के बाद अब देखिए यहाँ पे इंटरमीडिएट कंजप्शन के बारे में आपको समझाया गया है। यहाँ पे closing stock is include the value of unsold output in the various previous in the form of opening stock of the current year. आप लोग क्लोजिंग स्टॉक के बारे में तो जानते ही हैं कि क्या होता है, ऐसा प्रोडक्ट जो आपका ईयर क्लोज होने तक मतलब ये सोल्ड नहीं हो पाता है प्रीवियस ईयर में, वो क्या हो जाता है, मतलब ईयर एंड होने तक वो प्रोडक्ट नहीं सोल्ड होता है, तो क्या होता है क्लोजिंग स्टॉक, और वही क्लोजिंग स्टॉक नेक्स्ट ईयर के, के लिए क्या हो जाता है, ओपनिंग स्टॉक हो जाता है। उसी तरह इंटरमीडिएट कंजप्शन क्या कहता है, value of non durable goods and services purchase by production unit from another production unit in a particular period of time. मैंने अभी वही कहा कि ऐसा गुड्स जो अनदर प्रोडक्शन यूनिट के लिए हेल्पफुल हो, ठीक है, वो रिसोल्ड के लिए नहीं हो। क्या this goods service used up और resold during the that particular period of time, मतलब कि प्रोडक्शन के लिए रिसोल्ड होता है, कंजप्शन के लिए नहीं अवेलेबल होता, मतलब कि रिसोल्ड के होता है, मतलब कि रिसोल्ड हुआ मतलब कि इंटरमीडिएट कंजप्शन है, क्योंकि कंजप्शन गुड कभी रिसोल्ड नहीं होता है, ठीक है, तो इंटरमीडिएट गुड्स ये होता है। तो हम कह सकते हैं G V at M P equal to value of output minus intermediate consumption. यहाँ पे माइनस छूट गया है, वैल्यू यहाँ पे क्या होता है, value of output minus intermediate consumption. अब यहाँ है, ठीक है। अब वर्ड जब मैंने प्रीवियस क्लास में जब जीडीपी जीएनपी के बारे में सब चर्चा किया था, उसमें बताया था जब हम ग्रॉस से किसी भी नेट में जाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, क्योंकि ग्रॉस में डेप्रिसिएशन इंक्लूड होता है, जब उस हम डेप्रिसिएशन को लेस कर देते हैं तो क्या नेट बन जाता है। तो उसी तरह यहाँ पे क्या है, gross value at market price को net value at market price में यहाँ पे जब हम ये करेंगे, जब नेट वैल्यू में ऐड चेंज करेंगे तो क्या करेंगे हम यहाँ पे लेस डेप्रिसिएशन कर देंगे, ठीक है। उसी तरह जब net value at factor cost की बात आएगी तो मैंने प्रीवियस क्लास में भी बताया है कि मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट में चेंज करने के लिए क्या किया जाता है, तो minus N I T net indirect tax को लेस कर दिया जाता है। जबकि नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, तो indirect tax minus subsidies होता है। अब यहाँ पे देखिए जब net value at factor cost की बात आती है तो N V at M P minus क्या कर देते, ये यहाँ पे माइनस का होगा, छूट गया ये, यहाँ पे क्या होगा, ये माइनस होगा, और ये दोनों क्या हो जाता है, ये ही इनडायरेक्ट टैक्स यहाँ पे माइनस सब्सिडी होगा, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी, ये क्या कहलाता है, ये फॉर ये फॉर्मूला सही है आपका। यहाँ पे क्या होगा, माइनस होगा, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है, ये ऐसे लिखा जाएगा N B A at M P minus indirect tax minus subsidies. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे जब हम इसको ये करेंगे तो N V at minus A minus indirect tax plus subsidies इसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है N V at F C total net value added at factor cost हम लोग कैलकुलेट करते हैं। या तो आप डायरेक्ट कर, कर कैलकुलेट कर सकते हैं net value added at market price minus net indirect tax is equal to क्या कैलकुलेट हो जाएगा, net value added at factor cost, ठीक है। जब इतना कैलकुलेट हो जाता है तो जो भी स्टेप जो लिए जाते हैं वैल्यू एडेड मेथड में National Income को कैलकुलेट करने के लिए, तो हम लोग आइए देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले जो प्रोडक्शन यूनिट होंगे उसको तीन सेक्टर में हम लोग क्लासीफाई कर देंगे। एक हो जाएगा आपका प्राइमरी सेक्टर, सेकंड हो जाएगा सेकेंडरी सेक्टर और थर्ड हो जाएगा टेरिटरी सेक्टर। जब इतना कैलकुलेट हो जाएगा तो इससे जो भी प्रोडक्शन आएंगे उससे क्या हम लोग कैलकुलेट करेंगे, estimating net value added of each sector. सभी से हम प्रत्येक सेक्टर से net value added at factor cost calculate करेंगे। नेट वैल्यू एडेड फैक्टर पहले तो क्या होगा, वो सब टोटल जो ये टोटल प्रोडक्शन यूनिट होता है, जब टोटल से जो भी प्रोडक्शन होता है उसको ऐड करते हैं तो वहां पे निकलता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या gross value added at market price. जब उसमें से डेप्रिसिएशन निकल और एनआईटी लेस कर देते हैं तो निकल जाता है मेरा NVA at factor cost, net value added at factor cost निकलता है। तो वहां से इस तरीके से हम net value added at factor cost निकाल लेंगे। उसके बाद जब सभी हम इंडस्ट्रियल सेक्टर को इकोनॉमी में जब हम सम करेंगे, ऐड करेंगे, तो वो मेरा क्या देगा, दे देगा वही चीज जब net value added at factor cost total को जब हम ऐड करेंगे तो वो क्या जा-, निकल जाता है national domestic product at factor cost. क्या कहते हैं, जब net value added at factor cost मतलब ईच इंडस्ट्रियल सेक्टर, जो भी इंडस्ट्री जैसे कि टेक्सटाइल सेंटर से ऐसे इंडस्ट्री से आया, सीमेंट इंडस्ट्री से आया, कॉट-, फिर कॉटन इंडस्ट्री, जितने भी सारे स्टील इंडस्ट्री, जितने भी सबके अलग-अलग अपने जो net value added at factor cost calculate किए होंगे ईच सेक्टर से, वो टोटल को सम कर देंगे तो क्या निकल जाता है, NDP at FC, net domestic product at factor cost निकल जाता है। और जब एनडीपी एट एफसी में मैंने प्रीवियस में बताया था कि जब एनडीपी एट एफसी में एनएफआई ऐड कर दिया जाता है तो क्या निकल जाता है, net national product at factor cost, और यही क्या कहलाता है, मेरा National Income कहलाता है, ठीक है। यही है मेरा National Income. देखिए एक बार फिर से मैं के, के समझ ये कर ले रहे हैं इसको कैसे, इसको हम लोग एक दो लाइन में और कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले क्या, प्रोडक्शन यूनिट को तीन सेक्टर में डिवाइड कर देंगे, primary sector, secondary sector and tertiary sector. उसके बाद ईच सेक्टर से जो भी प्रोडक्शन आएगा सबको एस्टिमेट करेंगे, जो कि कहलाएगा वहां पे gross domestic product at market price. उसमें से फिर थर्ड यहाँ पे एक स्टेप और हम बढ़ा सकते हैं, और थर्ड स्टेप में क्या, जब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट मार्केट प्राइस में से हम डेप्रिसिएशन और net indirect tax less कर देते हैं तो क्या निकल जाता है मेरा न, ये मेरा gross value added at market price निकला था। फिर से देखिए क्या पहले तो हम तीन यूनिट में क्लासीफाई कर लेंगे, primary sector, secondary sector and tertiary sector. उसके बाद जब सभी सेक्टर का एक एक करके जब क्या कितना प्रोडक्शन हुआ सबको कैलकुलेट करेंगे तो वो निकलता है gross value added at market price. उस gross value added market price में तीसरा स्टेप में जाएंगे तो हम उसमें से डेप्रिसिएशन और नेट इनडायरेक्ट टैक्स को लेस कर देंगे, तो क्या निकल जाएगा हमारा net value added at factor cost. मैंने ये दोनों के बीच में क्या कर दिया, एक और लाइन यहाँ पे जोड़ दिया कि जीडीपी एट एमपी और जी जीबी एट एमपी। अब उसमें से हम डेप्रिसिएशन और लेस किए थे, यानी थर्ड स्टेप में क्या निकला मेरा एनबी एट एफसी। अब उसके बाद एनबी एट एफसी में जब टोटल जितने भी सेक्टर इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं टोटल के एनबी एट एफसी को सम अप कर देंगे तो मेरा क्या निकल जाएगा, NDP at FC net net domestic product at factor cost निकल जाएगा। और उससे एनडीपी, एनडीपी एट एफसी में जब हम एनएफआईए ऐड कर देते हैं तो क्या निकल जाता है मेरा net national product at factor cost. NFIA क्या होता है मैंने प्रीवियस क्लास में समझा चुका है, समझा चुका हूं, इसके लिए आप जरूरत पड़े तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो यही यहाँ पे एनडीपी एट एफसी में निकला, ये ऐड कर दिए तो क्या निकल गया national net national product at factor cost, यही कहलाता है मेरा National Income. अब देखिए National Income की calculate expenditure method से National Income को ये वैल्यू एडेड मेथड से National Income को कैलकुलेट करने के लिए कुछ प्रिकॉशंस लिए जाते हैं कि जो वैल्यू एडेड मेथड को करने, वैल्यू एडेड मेथड से कैलकुलेट करने में इसको कंसीडर करना जरूरी है। जैसे कि सबसे पहला डबल काउंटिंग ऑफ आउटपुट को अवॉइड करना। अब ये डबल काउंटिंग क्या होता है, मैंने वही बोला कि इंटरमीडिएट कंजम्पशन के कारण ही डबल काउंटिंग होता है। अब एक एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे जैसे समझाया गया है, क्योंकि देखिए जब एक ही प्रोडक्ट को बार बार लिया जाएगा तो क्या होता है, ओवर एस्टिमेशन हो जाता है। जैसे यहाँ पे समझाया गया है कोई फार्मर है फाइव प्रोग्राम प्रोड्यूस करता है, क्या व्हीट प्रोड्यूस करता है, मतलब कि गेहूं प्रोडक्ट कितने के दस हजार का। अब वो क्या करता है, उस व्हीट को, उस गेहूं को क्या बेकर के पास सोल्ड करता है, बेकर उससे क्या करता है, ब्रेड बना, ब्रेड बनाता है। अब बेकर क्या करेगा, फिर इसको सोल्ड करेगा किसको, ग्रोसर के पास, कितने में, ट्वेंटी थाउजेंड में ब्रेड बना के, ठीक है। अब ये ग्रोसर सेल्स करेगा कंज्यूमर कितनी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब देखिए पहले टेन थाउजेंड फार्मर में फार्मर बेचा टेन थाउजेंड में गेहूं को, उसके बाद ब, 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 बेकर बेचा कितने में, टू ट्वेंटी थाउजेंड में ग्रोसर को, और ग्रोसर कितने में बेचा कंज्यूमर को, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में। अब क्या होगा जब हम कैलकुलेट करेंगे National Income, ये तो सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट ही ऐड होगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ये दोनों क्या होता है इंटरमीडिएट कंजम्पशन है, ये दोनों ऐड करने का जरूरत यहाँ पे नहीं है। यही होता है डबल काउंटिंग में।
ठीक है, दूसरा क्या है, including output produce by production unit for self consumption in total output. यदि कोई सेल्फ सेल्फ कंजप्शन के लिए यदि हम कोई प्रोडक्शन करते हैं तो वो उसको इंक्लूड करना जरूरी है, क्योंकि वो भी एक तरह से क्या होता है, National Income में ही ऐड होता है, क्योंकि फिर उसको बाहर से खरीदने की जरूरत नहीं है। वो क्या सेल्फ कंजप्शन के लिए प्रोड्यूस किया तो उसके लिए यूज कर रहा है, तो वो क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है वो। नेक्स्ट क्या है, avoiding the inclusion of sales of pre owned goods. This goods, this is because these goods are already counted when sold the first time. देखिए प्री ऑन्ड गुड्स जो मतलब पहले से वैसा जो गुड्स लिया गया है उसको ऐड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसका काउंटिंग पहले किया जा चुका है। उसके लिए वहां पे फिर दोबारा करेंगे तो क्या हो जाएगा, डबल काउंटिंग सिस्टम की प्रॉब्लम आ जाएगी, इसलिए उसको फिर हमको दोबारा करने, हम सिर्फ फ्रेश आउटपुट जो भी गुड्स है, प्री ऑन्ड गुड्स होंगे सिर्फ उसको हम लोग मेजर करते हैं, प्री ऑन्ड गुड्स को हम लोग मेजर नहीं करते, मतलब कि पहले से जो भी लिया हुआ गुड्स है उसको हम मेजर नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये था मेरा value added method from value added method for calculating National Income, जो फर्स्ट मेथड था। दो मेथड और है, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड, इसको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसका नोट्स मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अभी आप इसको पूरा डाउनलोड कर लीजिए यहाँ से, यहाँ पे तीनों मेथड इसमें से साथ में है सर। मैं कल के क्लास में सिर्फ इस पे डिस्कस करूंगा, इसके लिए इसका नोट्स नहीं डालूंगा, इसलिए आप इसको अभी डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, धन्यवाद।